नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल Rajasthan Guruji पर एक और नई फ्रेश वीडियो के साथ में। दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है आपके जो फर्स्ट टेस्ट है, सेकंड टेस्ट है और हाफ ईयरली जो अभी चल रही है दोस्तों, वो हाफ ईयरली के नंबर और बाकी थर्ड टेस्ट और ईयरली जो एग्ज़ाम होता है आपके वो वाला, और दूसरा दोस्तों rksmbk के जो एग्ज़ाम हैं। तो अभी हम फिलहाल बात कर रहे हैं दोस्तों हाफ ईयरली के जो एग्ज़ाम तक अभी हो रहे हैं उसके नंबर हैं वो शाला दर्पण पोर्टल पर आप कैसे अपडेट करेंगे। प्लस दूसरा इस वीडियो में हम बताएंगे दोस्तों कि आपके जो जितने भी एग्ज़ाम हैं फर्स्ट टेस्ट से लेकर के लास्ट ईयरली एग्ज़ाम तक, उसके बीच में rksmbk भी आ गया, तो उसके नंबर कितने कितने कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं दोस्तों, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटाफट से सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी दोस्तों वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से दी जाएगी। तो चलते हैं फटाफट से देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे कि आपको कैसे नंबर अपडेट करने हैं और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन उस नंबर का कैसे होता है दोस्तों। दोस्तों नंबर चढ़ाने से पहले हम कुछ ध्यान देने योग्य बिंदु पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपको शाला दर्पण पोर्टल पर टेस्ट और परीक्षा के अंकों को भरने के लिए आपको क्या-क्या ध्यान देने हैं। तो आपको सबसे पहले दोस्तों प्रत्येक विद्यार्थी को उचित रोल नंबर प्रथम परख में ही दे देना सुनिश्चित आपको कर देना है। दूसरा दोस्तों यहाँ पे प्रथम, अ, जो है वो प्रपत्र सात और सात ए में विषय जो तृतीय भाषा का अपन चयन करते हैं दोस्तों वो तथा अंतिम परीक्षा तक इसके क्रम को नहीं बदलना है। तीसरा है दोस्तों यहाँ पे विद्यार्थी मासिक उपस्थिति मॉड्यूल के अपडेट करें और माहवार कार्य दिवसों की प्रविष्टि करना यहाँ पे सुनिश्चित करनी है दोस्तों। चौथा है दोस्तों विद्यार्थी टैब में section and student medium entry यहाँ पे छात्र के विषय के अनुरूप अपडेट आपको कर देनी है दोस्तों। आगे चलते हैं यहाँ पे आगे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि आपको जो नंबर चढ़ाने हैं शाला दर्पण पर वो आपको दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप जैसे शाला दर्पण खोलेंगे आपको यहाँ पे आपको परिणाम नाम का एक टैब खुलेगा। जैसे आप परिणाम नाम के टैब पर आप क्लिक करेंगे उसमें आपको यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं। तो आपको दोस्तों यहाँ पे आपको ये जो परिणाम, जो परीक्षा परिणाम प्रविष्टि ये वाला जो ऑप्शन है दोस्तों उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे परिणाम प्रविष्टि दो हज़ार तेईस चौबीस आपको दिखेगा दोस्तों। तो ये जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे सेक्शन जो है आपका वो सेशन यहाँ पे पूछेगा दो हज़ार तेईस चौबीस दोस्तों। यहाँ पे आपको सेक्शन, अ, सेलेक्ट करना है। यहाँ पे एग्ज़ाम असेसमेंट चेक मतलब सेलेक्ट करना है आपको। यहाँ पे first test, second test, half yearly जो भी है दोस्तों वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। क्लास आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है और आपको शो करना है। जैसे आप शो करेंगे दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जैसे कि यहाँ पे, अ, असेसमेंट अपने, अ, इलेवेंथ क्लास का सेलेक्ट किया है और सब्जेक्ट हमने पैटर्न का ऑल कर दिया है। तो जैसे हम ऑल करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो आप देख पा रहे होंगे सेक्शन को सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे नंबर जो है वो आपको यहाँ पे फिलअप करने का ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाता है। ये सब नंबर आपको यहाँ पे बच्चों के भर करके यहाँ पे आपको सेव कर देने हैं दोस्तों। जैसे आप सेव करेंगे आपके नंबर हैं वो अपडेट हो जाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन की। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट जो होता है वो आप देख पा रहे होंगे क्लास एक से लेके दो तक का तो होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड बनता है ऑफलाइन। दूसरी बात आती है दोस्तों तीसरी से लेकर के कक्षा पाँचवीं तक, तो उसमें RKSMB के प्रोग्रेस रिपोर्ट बनती है और बाकी दूसरा दोस्तों लोकल एग्जामिनेशन यहाँ पे कंडक्ट होते हैं स्कूल लेवल पे, वो वाले की रिपोर्ट स्कूल पे ही बन जाती है। बात आती है दोस्तों छठी सातवीं आठवीं की, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे छठी सातवीं में जो RKSMB के वाले जो सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे RKSMB के वाले सब्जेक्ट कौन कौन से हैं। सबसे पहला है हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स। तो दोस्तों ये जो तीन सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं उनमें जो फर्स्ट टेस्ट होता है वो दस नंबर का होगा, सेकंड टेस्ट है वो दस नंबर का होगा, RKSMB के हैं वो पंद्रह नंबर का होगा, RKSMB के फर्स्ट और RKSMB के सेकंड होगा पंद्रह नंबर का। तो तीस नंबर का तो RKSMB के ही हो गया ये वाला दोनों। दूसरा दोस्तों पचास नंबर की आपके हाफ ईयरली होगी जिसमें से चालीस नंबर रिटर्न के होंगे और दस नंबर जो है वो आपके मौखिक जो टेस्ट होता है उसके होंगे दोस्तों। आगे चलते हैं यहाँ पे एनुअल का, तो रिटर्न में इसमें सत्तर नंबर का टोटल एनुअल वाला एग्जाम होगा दोस्तों, जिसमें पचपन नंबर लिखित के हैं और पंद्रह नंबर मौखिक परीक्षा के हैं। और RKSMB के तीसरा एग्जाम जो होगा दोस्तों वो होगा तीस नंबर का। तो इस प्रकार से RKSMB के जो सब्जेक्ट हैं दोस्तों हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स, इन सबको मिला के दो सौ नंबर जो हो रहे हैं दोस्तों, ये सब first test, second test RKSMB के एक दो तीन और एनुअल और हाफ ईयरली मिला करके हो जाएंगे दोस्तों। अब जो नॉन RKSMB के सब्जेक्ट हैं जैसे कि SST, science और थर्ड लैंग्वेज जो है आपके संस्कृत, उर्दू या जो भी, तो उसमें आपको क्या करना है यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि फर्स्ट टेस्ट अपना दस नंबर का है, सेकंड टेस्ट दस नंबर का है, RKSMB के यहाँ पे नहीं होता है दोस्तों, तो हाफ ईयरली जो है वो आपका अस्सी नंबर का हो जाएगा। अब अस्सी में से पैंसठ नंबर की तो होगी लिखित परीक्षा और पंद्रह नंबर की मौखिक परीक्षा होगी दोस्तों। RKSMB के टू भी नहीं होगा, RKSMB के थ्री भी नहीं होगा। तो जो एनुअल एग्जाम होंगे, varshik priksha होगी दोस्तों, वो सौ नंबर की होगी, जिसमें अस्सी नंबर लिखित परीक्षा के होंगे और बीस नंबर RKSMB के नहीं है दोस्तों यहाँ पे, तो बीस नंबर मौखिक परीक्षा के हो जाएंगे दोस्तों। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो नॉन RKSMB के सब्जेक्ट हैं उसमें यूनिट फर्स्ट यानी first test, second test, half yearly, yearly यही होंगे दोस्तों। तो इसका टोटल हो जाता है अपना 200 नंबर यहाँ पे। और टोटल आप देख पा रहे होंगे, नीचे बात करते हैं यहाँ पे जो अदर सब्जेक्ट हैं जैसे कि कार्यानुभव, कला शिक्षा और स्वास्थ्य शिक्षा, तो ये 100-100 नंबर के तीनों पेपर होते हैं जिसमें दोस्तों आपको मिनिमम पास करना ज़रूरी होता है। अब बात कर ले तो दोस्तों कक्षा छः सात आठ की तो हो गई हमने बात, तो अगली अगली कक्षा लेते हैं दोस्तों हम यहाँ पे जो है नौवीं दसवीं की। दोस्तों नौवीं दसवीं में क्या होता है दोस्तों, आपको क्लास नाइन्थ का एग्जाम देख लेते हैं अपन। क्लास नाइन्थ में दोस्तों Hindi, English, maths, social science, science और थर्ड लैंग्वेज जो है उसमें फर्स्ट टेस्ट दस नंबर का, सेकंड टेस्ट दस नंबर का, हाफ ईयरली आपकी सत्तर नंबर की होगी, थर्ड टेस्ट फिर दस नंबर का होगा और एनुअल एग्जाम सौ नंबर का होगा। टोटल मिला के दोस्तों दो सौ नंबर का यहाँ पे पूरी जो ईयरली एग्जाम हो जाएगा, पूरा आपके मार्कशीट वो है दो सौ नंबर की एक सब्जेक्ट की बन जाएगी दोस्तों। और बाकी बात करें अदर सब्जेक्ट की, तो अदर सब्जेक्ट में आपको दोस्तों कार्यानुभव, कला शिक्षा और स्वास्थ्य शिक्षा में दो सौ दो सौ नंबर के आपको यहाँ पे पेपर मिलेंगे जिसमें आपको पास होना कंपलसरी दोस्तों। बाकी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे फिजिकल हेल्थ हो गया अपना, ये वाला हो गया, एस यू पी डब्ल्यू जो है वो आर्ट एंड कल्चर है, और यहाँ पे आप राजस्थान का स्वायत्त आंदोलन जो है वो, तो जो जो भी सब्जेक्ट है दोस्तों यहाँ पे आपको दो सौ दो सौ नंबर के हैं और यहाँ पे नीचे वाले एस यू पी डब्ल्यू और आर्ट एंड कल्चर सौ सौ नंबर के हैं दोस्तों। तो ये अपना क्लास नाइन का यहाँ पे शेड्यूल हो जाता है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम बात करते हैं क्लास इलेवेंथ की। तो इलेवेंथ में दोस्तों यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश और optional theory, optional practical, optional जो स्पेशल सब्जेक्ट है आपकी वो, इसके बाद में इसके जो short hand and typing method और टाइपिंग हिंदी इंग्लिश। तो दोस्तों इसमें आपका यूनिट फर्स्ट टेस्ट हो जाता है वो दस नंबर का, सेकंड टेस्ट दस नंबर का, हाफ ईयरली में दोस्तों सत्तर नंबर की थ्योरी होती है और यहाँ पे प्रैक्टिकल एग्जाम जिसमें नहीं है उसमें सत्तर नंबर की थ्योरी हो जाएगी और जिस एग्ज़ाम में प्रैक्टिकल है उसमें पचास नंबर की थ्योरी और बीस नंबर के प्रैक्टिकल हो जाएंगे दोस्तों। और ऑप्शनल सब्जेक्ट में बीस नंबर थ्योरी के और पचास नंबर प्रैक्टिकल के हो जाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे पैंतीस पैंतीस नंबर के थ्योरी और प्रैक्टिकल में short hand and typing method और हिंदी इंग्लिश के हो जाएंगे। बाकी बात करें यूनिट थर्ड टेस्ट की, तो यहाँ पे दस दस नंबर के हो जाएगा थर्ड टेस्ट। और एनुअल में दोस्तों जो हिंदी इंग्लिश है और ऑप्शनल सब्जेक्ट है थ्योरी वाला वो सौ सौ नंबर के हैं और बाकी जो प्रैक्टिकल एग्जाम, जो प्रैक्टिकल जो आपके सब्जेक्ट हैं उसमें सत्तर नंबर की थ्योरी है और तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। उसके बाद तीस नंबर की थ्योरी और सत्तर नंबर का प्रैक्टिकल आपके स्पेशल में होगा। इसके बाद में पचास पचास और पचास पचास थ्योरी और प्रैक्टिकल दोस्तों यहाँ पे शॉर्ट हैंड टाइपिंग मेथड और टाइपिंग हिंदी इंग्लिश के हो जाएंगे दोस्तों। तो ये दो सौ दो सौ नंबर के यहाँ पे आपके पेपर होंगे, टोटल हज़ार नंबर का हो जाएगा। उसके बाद में आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत और जीवन कौशल पे 200-200 नंबर के दोस्तों पेपर होंगे। तो ये आपको पास करने कंपलसरी है दोस्तों। तो यहाँ पे ये जो पूरा मेथड है दोस्तों, ये हमने आपको बता दिया, क्लास छः से लेकर के आठ का भी बता दिया, नौ से लेकर के बारह का भी हमने बता दिया। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब यहाँ पे ज़रूर करके जाएँ दोस्तों। आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमको भी वीडियो बनाने के लिए एक मोटिवेशन मिलेगा। और अगर आपको ये पीडीएफ अगर चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके जरूर ज्वाइन जरूर कर लें दोस्तों। टेलीग्राम चैनल पे हमने ये लेटेस्ट पीडीएफ हमने डाल दी है, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ जाके ज़रूर ज्वाइन कर लें। सभी पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। आपकी जो एक्सेल सीट है वगैरह वगैरह, आयकर गणना प्रपत्र, वो सब हमने बना रखा है दोस्तों। चैनल पर जाके ज़रूर देखें और वीडियो को अधिक से अधिक जितने भी शिक्षक साथी हैं उन तक शेयर करें ताकि सबको इसका लाभ मिल सके दोस्तों। मिलते हैं ऐसी नई नई अपडेट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।